So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 1st year की क्लासेज चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है philosophical and sociological perspectives of education. आज का हमारा टॉपिक है shaikshik samajshashtra, Educational Sociology. अब ये क्या है, इसका क्या अर्थ है, क्या इसके क्षेत्र होते हैं, लाभ व उद्देश्य क्या क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो इतना ज़्यादा नहीं है ये, लेकिन फिर भी एक बार आपके B.Ed के एग्जाम में आ गया था तो ये लॉन्ग में आता है। वैसे लॉन्ग क्वेश्चन में देखने को मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो बार आया होगा। ये कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं आपको अभी बता रहा हूँ तो ये आया हुआ है, तो इस वजह से आपको पढ़ाना होगा। तब आज का टॉपिक हमारा क्या हुआ, shaikshik samajshashtra, जिसे हम shiksha samajshashtra भी बोलते हैं, Educational Sociology. देखो shaikshik samajshashtra क्या होता है, ये समाजशास्त्र की ही एक शाखा है। समाजशास्त्र में हम क्या करते हैं, पूरे समाज का अध्ययन करते हैं। कोई समाज कैसा होता है, क्या उसकी विचारधारा है, कैसा रहन सहन है, कैसे उसके रीति रिवाज है, तो समाज की जो मान्यताएं होती हैं, सिद्धांत होते हैं, उन सब का अध्ययन हम समाजशास्त्र में करते हैं। लेकिन shaikshik samajshashtra में हम क्या करते हैं, समाजशास्त्र के सिर्फ एक क्षेत्र या फिर हम कह सकते हैं समाज के एक छोटे से क्षेत्र, मतलब शिक्षा का ही अध्ययन करते हैं। दो चीजें होती हैं, एक तो होता है पूरा समाज, एक उसका छोटा सा पक्ष होता है समाज का, सिर्फ शिक्षा। तो पूरे समाज का अध्ययन तो हम समाजशास्त्र में करेंगे, और किसी भी समाज की शिक्षा कैसी होती है, क्या होता है शिक्षा वगैरह सब, किसी भी समाज की शिक्षा, तो उस समाज की शिक्षा वाला जो क्षेत्र होता है उसका संबंध shaikshik samajshashtra से होता है। तब आसान भाषा में हम इसे ये कह सकते हैं, समाजशास्त्र का संबंध समाज से होता है, पूरे समाज का अध्ययन किया जाता है समाजशास्त्र में। और shaikshik samajshashtra समाजशास्त्र की एक शाखा है जिसमें किसी समाज की शिक्षा का अध्ययन किया जाता है, उसकी समस्याओं को जाना जाता है, या फिर ये देखा जाता है कि समाज की शिक्षा और उस समाज में क्या संबंध होता है, समाज का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसी के साथ शिक्षा का क्या समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, समाज की शिक्षा की व्यवस्था कैसे करनी चाहिए। समाज के बहुत सारे नियम होते हैं, सिद्धांत होते हैं, तो उन सिद्धांतों के अनुरूप किसी भी समाज की शिक्षा की व्यवस्था कैसी होती है। तब आसान भाषा में आप ये कह सकते हैं, जो shaikshik samajshashtra होता है वो किसी भी समाज की शिक्षा से संबंधित होता है। जब भी हम किसी समाज की शिक्षा की बात करेंगे, इस समाज की शिक्षा ऐसी है, वैसी है, ऐसी क्यों है, तो वो बात हम shaikshik samajshashtra के तहत करते हैं। और समाजशास्त्र में हम क्या करते हैं कि समाज के नियम कानून कैसे हैं, परंपराएं क्या है, सिद्धांत क्या है, क्या बात मानते हैं ये, तो वो बातें हम समाजशास्त्र में डिस्कस करते हैं। तो इन दोनों में ही हल्का सा अंतर होता है और समानता भी यही होती है इनमें। अब इसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा shaikshik samajshashtra के। shaikshik samajshashtra दो शब्दों से मिलकर बना है, शिक्षा और समाज से। शैक्षिक का मतलब क्या होता है, शिक्षा होता है, और shaikshik samajshashtra को हम shiksha samajshashtra भी लिख देते हैं, तो सेम ही है। तो शैक्षिक किससे बना है, शिक्षा से बना है। समाजशास्त्र किससे बना है, समाज से बना है। तो इन दोनों शब्दों का ये सम्मिलित रूप है, जिसका अर्थ होता है शिक्षा में समाज का समावेश, मतलब शिक्षा में समाज का समावेश हो गया है shaikshik samajshashtra.
अब देखो, shaikshik samajshashtra की जरूरत क्यों पड़ी हमें? हमारे पास समाजशास्त्र था, हम समाज का अध्ययन कर रहे थे, लेकिन हमने क्या देखा, हर समाज की अपनी अलग अलग मान्यताएं होती हैं और उन्हीं के अनुरूप वह समाज शिक्षा की व्यवस्था करता है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रत्येक समाज के सिद्धांत, मान्यताएं, परंपराएं उस समाज की शिक्षा पर अपना प्रभाव डालती है। तब हम किसी भी समाज की शिक्षा का जब अध्ययन करते हैं, उस समाज की शिक्षा इस प्रकार की कैसी है, क्यों है या कैसी होनी चाहिए, तो वो जो अध्ययन है वो हम shaikshik samajshashtra के तहत करते हैं। तब हमने समाजशास्त्र की एक शाखा को जन्म दिया जिसके तहत हम, जिसके अंतर्गत हम किसी समाज की सिर्फ शिक्षा की बात करते हैं, उस समाज की शिक्षा कैसी है या ऐसी है क्यों है या फिर कैसी होनी चाहिए या ऐसी क्यों होती है। लेकिन पूरे समाज की बात नहीं करते, सिर्फ शिक्षा पर ही बल देते हैं। उन्हीं तथ्यों को देखते हैं हम, उन्हीं तथ्यों पर विचार विमर्श करते हैं जो समाज की शिक्षा से संबंधित होते हैं। तो आसान भाषा में आप ये कह सकते हैं shaikshik samajshashtra क्या होता है, समाज की शिक्षा से संबंधित होता है shaikshik samajshashtra. तो समाज, shaikshik samajshashtra की कैसे बना है, शिक्षा और समाज से बना है। मतलब क्या हुआ, शिक्षा में समाज का समावेश हो गया, शिक्षा और समा, समाज एक साथ आ गए। इस शाब्दिक विश्लेषण के आधार पर कहा जा सकता है कि shaikshik samajshashtra वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत शिक्षा की प्रक्रिया का अध्ययन समाजशास्त्रीय सिद्धांतों के संदर्भ में किया जाता है। अब ये अच्छा ही मीनिंग है, आप यहाँ से देख सकते हैं। shaikshik samajshashtra क्या है, वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत शिक्षा की प्रक्रिया का जो अध्ययन हम करते हैं समाजशास्त्रीय सिद्धांतों, मतलब समाज के सिद्धांतों के अनुरूप हम शिक्षा की प्रक्रिया का अध्ययन करते हैं। इस समाज की शिक्षा ऐसी क्यों है, इस समाज के सिद्धांत ऐसे हैं तो ऐसी शिक्षा है, तो समाज और शिक्षा को एक साथ लेकर आ जाते हैं हम shaikshik samajshashtra में। shaikshik samajshashtra समाजशास्त्र की एक शाखा है जिसका जन्म समाज का शिक्षा पर पड़ने वाले प्रभाव के कारण हुआ है, क्योंकि प्रत्येक समाज की शिक्षा उस समाज के अनुरूप ही होती है। समाज के जैसे सिद्धांत होंगे वैसी उस समाज की शिक्षा होगी। जैसे अगर कोई समाज मानता होगा कि लड़के लड़कियों को बहुत दूर रहना चाहिए, पास बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, तो उस समाज की शिक्षा आप देखोगे लड़कों की अलग होगी, लड़कियों की अलग होगी। कोई समाज, किसी समाज की ऐसी मान्यताएं हैं या परंपराएं हैं या उनके सिद्धांत ऐसे हैं कि लड़के लड़कियां एक साथ ही खेलते बड़े होने चाहिए, उनके लिए अच्छा है, तब उस समाज की जो शिक्षा व्यवस्था होगी उसमें लड़के लड़कियों को एक साथ बैठाकर शिक्षा दी जाएगी। तो समाज जैसे समाज होता है वैसी उस समाज की शिक्षा होती है। समाज का उस समाज की शिक्षा पर प्रभाव पड़ता है और हमने भी यही देखा कि समाज का उसकी शिक्षा पर प्रभाव पड़ रहा है, तो हम समाज की शिक्षा पर पड़ने वाले प्रभाव को और समाज की शिक्षा कैसी होती है, क्या होता है, उसको जानने के लिए जब हम डिस्कस वगैरह करते हैं, बातचीत करते हैं, नई रिसर्च वगैरह करते हैं, तो वो हम किस शाखा के अंतर्गत करते हैं, shaikshik samajshashtra के अंतर्गत करते हैं।
प्रत्येक समाज का अपना रहन सहन होता है, वही परंपराओं की बात आ रही है। अपने कुछ रीति रिवाज होते हैं, कुछ आवश्यकताएं होती हैं, कुछ उद्देश्य होते हैं, प्रत्येक समाज के होते हैं। इन्हीं के अनुरूप वह समाज अपनी शिक्षा की व्यवस्था करता है। कोई भी समाज अपनी शिक्षा की व्यवस्था कैसे करता है, जैसा उसका रहन सहन होगा, परंपराएं होंगे, रीति रिवाज होंगे, धार्मिक मान्यताएं होंगे, उसकी आवश्यकताएं होंगी समाज की, उसके उद्देश्य होंगे, उनके अनुरूप ही वह समाज अपनी शिक्षा की व्यवस्था करता है। शिक्षा समाजशास्त्र समाज की शिक्षा से संबंधित होता है। मतलब शिक्षा समाजशास्त्र क्या होता है, किसी भी समाज की शिक्षा से संबंधित होता है। यह समाज के सिद्धांतों के अनुरूप उसकी शिक्षा की व्यवस्था करता है, उसकी शिक्षा की जांच करता है, शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन करता है, उनका समाधान करता है तथा शिक्षा व समाज पर पड़ने वाले संबंधों को जानता है, जांचता है। तो आसान भाषा में आप यही कह सकते हैं, हम किसी समाज की शिक्षा का अध्ययन करते हैं, उसके बारे में विचार विमर्श करते हैं, डिस्कस करते हैं, तो वही हम शिक्षा समाजशास्त्र के अंतर्गत करते हैं, उसे ही हम शिक्षा समाजशास्त्र कह सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शिक्षा, शिक्षा समाजशास्त्र क्या है, किसी समाज की शिक्षा से संबंधित है। क्या क्या करता है वो, किसी समाज के सिद्धांतों के अनुरूप उसकी शिक्षा की व्यवस्था करता है, उसकी जांच करता है, शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन करता है, उसका समाधान करता है, शिक्षा व समाज के संबंधों को देखता है। तो ये काम करता है। मतलब क्या हुआ, शिक्षा समाजशास्त्र किसी समाज की शिक्षा से संबंधित होता है। वस्तुतः शैक्षिक समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाजशास्त्र के उद्देश्यों को शैक्षिक प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करने का प्रयास करता है। यह विज्ञान समाज की संपूर्ण संस्थाओं जैसे परिवार, स्कूल, समुदाय, धर्म, राज्य, समाचार पत्र, रेडियो आदि का अध्ययन कर व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ प्राणी बनाने के लिए शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रमों आदि को निर्धारित करता है। अब यहाँ पर यह बात लिखी हुई है, शैक्षिक समाजशास्त्र क्या है, समाज के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए शिक्षा की व्यवस्था करता है। वही है, हम शिक्षा की व्यवस्था समाज क्यों करते हैं, उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए करते हैं। और शैक्षिक समाजशास्त्र क्या करता है, इन सब के बारे में जानकारी लेता है, क्योंकि यही चीजें मायने रखती है किसी समाज की कैसी स्कूल कैसे है, समुदाय कैसा है, वो धर्म कैसा है, राज्य किस प्रकार का है, मतलब वो समाज किस प्रकार का है। इन्हीं के आधार पर शैक्षिक समाजशास्त्र उस समाज के शिक्षा के उद्देश्य, पाठ्यक्रमों, शिक्षण विधियों वगैरह को तैयार करता है। इस प्रकार शैक्षिक समाजशास्त्र उन सभी सामाजिक क्रियाओं व अंतःक्रियाओं का अध्ययन करता है जिनको जाने बिना शिक्षा के स्वरूप व उसकी समस्याओं का अध्ययन नहीं किया जा सकता। तो ये क्या हुआ, शैक्षिक समाजशास्त्र क्या है, शिक्षा से संबंधित तथ्यों का अध्ययन करता है। और आसान भाषा में आप यही कह सकते हैं, शैक्षिक समाजशास्त्र किसी समाज की शिक्षा से संबंधित होता है। समाज की शिक्षा की जब भी हम बात करेंगे वो शैक्षिक समाजशास्त्र के अंतर्गत आएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं, शैक्षिक समाजशास्त्र का जनक या पिता जॉर्ज पैनी को माना जाता है। ऐसे लिखते हैं इसे जॉर्ज पैनी, इसे माना जाता है। इसी ने ही सबसे पहले एक पुस्तक लिखी थी, the principle of educational sociology, और इसी में इसने शिक्षा और समाज के संबंधों को बताया था कि शिक्षा पर समाज का प्रभाव पड़ता है, साथ ही साथ समाज पर शिक्षा का प्रभाव पड़ता है। इस वजह से हमें समाज की शिक्षा की भी जांच पड़ताल करनी चाहिए और उसके बारे में विचार विमर्श करने चाहिए, उसके नए सिद्धांत वगैरह बनाने चाहिए। ये जानना चाहिए कि शिक्षा समाज को किस प्रकार प्रभावित करती है या प्रत्येक समाज की शिक्षा उससे कैसे संबंधित होती है। और यहीं से शुरुआत मानी जाती है हमारे शैक्षिक समाजशास्त्र की, कि इसके बाद ही, जॉर्ज पैनी के बाद ही नए नए हमारे दार्शनिक वगैरह है, नए नए विचारक आए जिन्होंने इस संबंध में अपने विचार दिए, वितर्क वितर्क विश्लेषण किया, जिससे शैक्षिक समाजशास्त्र का जन्म हुआ। अब परिभाषा देख लेते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन में आता है ये हमारा क्वेश्चन। तो लॉन्ग क्वेश्चन में हमें दो डेफिनेशन लिखनी होती है। तो हेंसन के अनुसार शैक्षिक समाजशास्त्र क्या होता है, शिक्षा और समाज के संबंधों का वर्णन करता है। तो आसान सी परिभाषा है, शैक्षिक समाजशास्त्र शिक्षा और समाज में क्या संबंध होते हैं उसका वर्णन करता है कि शिक्षा का समाज पर प्रभाव पड़ता है, समाज का शिक्षा पर प्रभाव पड़ता है। किसी समाज की विचारधारा कैसी होगी वैसी उस समाज की शिक्षा हो जाएगी, और किसी समाज की शिक्षा व्यवस्था कैसी होगी वैसे ही उसका समाज हो जाएगा। इस बात को अधिक समझने के लिए आप दर्शन और शिक्षा के संबंध को समझ सकते हैं, क्योंकि दर्शन भी समाज का ही एक रूप होता है। किसी समाज की जैसी सोच विचार होता है उसे ही हम दर्शन बोलते हैं उस समाज का। तो इन दोनों के संबंध को आप आसानी से दर्शन और शिक्षा के बीच संबंध को देख सकते हैं, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है। अब गुड की बात करते हैं। गुड के अनुसार शैक्षिक समाजशास्त्र इस बात का वैज्ञानिक अध्ययन करता है कि व्यक्ति सामाजिक समूह में किस प्रकार रहते हैं, वे कैसी शिक्षा प्राप्त करते हैं, इन समूह में कुशलतापूर्वक रहने के लिए उनको किस प्रकार शिक्षा देने की आवश्यकता है। ये इस, इनकी जो डेफिनेशन है वो स्पष्ट करती है। शैक्षिक समाजशास्त्र में हम शिक्षा का ही अध्ययन करते हैं। तो शैक्षिक समाजशास्त्र क्या है, हम ये चीज़ देखते हैं उसमें कि सामाजिक समूह में व्यक्ति किस प्रकार रहते हैं, वे कैसी शिक्षा प्राप्त करते हैं और कैसी शिक्षा उन्हें देनी चाहिए। तो शिक्षा का सीधा सीधा संबंध शैक्षिक समाजशास्त्र से होता है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आया था इंपॉर्टेंट, ये शॉर्ट में आया था एक बार कि शैक्षिक समाजशास्त्र का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखो शैक्षिक समाजशास्त्र क्या होता है, किसी भी समाज की शिक्षा के बारे में बताता है कि वह शिक्षा कैसी है, कैसी होनी चाहिए, या समाज की शिक्षा क्या कर सकती है, हमें शिक्षा की व्यवस्था कैसे करनी चाहिए समाज में। तो ये करता है शैक्षिक समाजशास्त्र। तो अगर हमें शैक्षिक समाजशास्त्र के शिक्षा पर प्रभाव को बताना तो एक लाइन में आप ये कह सकते हैं, शैक्षिक समाजशास्त्र हमें शिक्षा के महत्व को बताता है कि शिक्षा होती क्या है, उसकी जानकारी कराता है। तो शिक्षा के लिए हमें जागरूक करता है। किसी भी समाज के नागरिकों को शैक्षिक समाजशास्त्र उसकी शिक्षा के बारे में बताता है कि शिक्षा कितनी महत्वपूर्ण है, क्या होती है, कैसी होती है, कैसी आपको करनी चाहिए। तो शिक्षा के प्रति जागरूकता बढ़ती है, सब लोग शिक्षा लेने के लिए जाते हैं, अपने बच्चों को भेजते हैं। तो ये काम शैक्षिक समाजशास्त्र का है और शैक्षिक समाजशास्त्र का शिक्षा पर भी यही प्रभाव पड़ता है, क्योंकि यह शिक्षा को फैला देता है, लोगों को जागरूक कर देता है शिक्षा के बारे में। यही पॉइंट यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप अपने अपने शब्दों में एक एक पॉइंट करके लिख सकते हैं, शॉर्ट में आएगा। ये चौदह पॉइंट लिखे हुए हैं, कोई भी आप ये आप कम से भी कम डेढ़ पेज तो भर ही सकते हैं इसमें, पेपर में लिख देना, डेढ़ पेज भर देना, अपने शब्दों में इसको एक्सप्लेन कर देना पॉइंट्स को। सबसे पहला पॉइंट है हमारा, यह शिक्षा के प्रत्येक अंग को प्रभावित करता है, जैसे शिक्षा का स्वरूप, उद्देश्य, पाठ्यक्रम आदि। तो शैक्षिक समाजशास्त्र का शिक्षा पर प्रभाव बताना हमें क्या है, तो पहला पॉइंट तो ये हो जाता है कि शिक्षा के जितने भी अंग है, शिक्षा का स्वरूप, उद्देश्य, पाठ्यक्रम, सबको हमारा शैक्षिक समाजशास्त्र प्रभावित करता है, क्योंकि हर चीज की व्याख्या करता है, हर चीज की जांच पड़ताल करता है हमारा शैक्षिक समाजशास्त्र।
नेक्स्ट पॉइंट है, यह समाज के उद्देश्यों के अनुरूप शिक्षा के स्वरूप तथा उद्देश्यों को बदलता है। यह भी यह जैसे समाज के उद्देश्य होंगे वैसे ही यह शिक्षा की व्यवस्था करेगा, तो ये बात उसी को इंडिकेट करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, पाठ्यक्रम में परिवर्तन आना यह शैक्षिक समाजशास्त्र का ही शिक्षा पर प्रभाव है। अगर हमारा Syllabus चेंज हो रहा है, इसका मतलब है हमारे समाज की विचारधारा चेंज हो रही है, तो हमारे समाज का शिक्षा पर प्रभाव पड़ रहा है, वही शैक्षिक समाजशास्त्र देखता है। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा समाजशास्त्र के प्रभाव से जन शिक्षा आंदोलन की शुरुआत हुई है हुई है। परिणाम स्वरूप बालकों को शिक्षित करने के लिए चार और विद्यालय खोले जाने लगे। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। तत् हमारी तत्परता बढ़ा देता है, शिक्षा के बारे में जानकारी हम बढ़ा देता है शैक्षिक समाजशास्त्र, हम बच्चों को विद्यालय वगैरह भेजते हैं। नेक्स्ट है, बाल श्रम में काफ़ी कमी देखने को मिली है, क्योंकि बच्चे जो पेरेंट्स होते हैं बच्चों को काम करने के लिए न भेजकर विद्यालय में भेजते हैं, इस वजह से बाल श्रम में कमी देखने को मिली है शैक्षिक समाजशास्त्र के प्रभाव के कारण ही। नेक्स्ट पॉइंट है, शिशु शिक्षा का आंदोलन का प्रारंभ हुआ है, मतलब छोटे बच्चों को शिक्षा दी जाने लगी है। पहले क्या होता है, छह वर्ष के बच्चे को ही विद्यालय भेजा जाता था, लेकिन अब देख सकते हैं आप तीन वर्ष का बच्चा विद्यालय जाने लगा है। चाइल्ड स्कूल बोलते हैं उन्हें, प्ले स्कूल बोलते हैं हम, किंडर गार्डन स्कूल कह सकते हैं, मोन्टेसरी स्कूल कह सकते हैं। तो इसमें बच्चों को विद्यालय में भेजा जाता है। तो ये शिशु शिक्षा आंदोलन इसी वजह से प्रारंभ हुआ है, क्योंकि शैक्षिक समाजशास्त्र ने शिक्षा के महत्व को हमें बताया है। नेक्स्ट है, प्रौढ़ शिक्षा की शुरुआत हुई है। प्रौढ़ मतलब मम्मी पापा जो अनपढ़ होते हैं, वयस्क व्यक्ति कर किसी काम को कर रहे होते हैं। वयस्क कौन होते हैं? जो किसी काम को कर रहे हैं, उनका अपना कोई व्यवसाय है, नौकरी कर रहे हैं, वे शिक्षा लेना चाहते हैं, तो वो प्रौढ़ शिक्षा होगी। नेक्स्ट है, शिक्षा धर्म के चंगुल से निकलकर राष्ट्र हित हेतु राज्य द्वारा निर्देशित होने लगी। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो पहले क्या होता था, शिक्षा पर धर्म का चल वो चलता था राज। हमारे धर्म ग्रंथ में क्या लिखा हुआ है, कैसी शिक्षा दी जानी चाहिए, धार्मिक शिक्षा दी जाती थी। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, राज्य के हाथ में, राज्य से मतलब होता है सेंटर, कंट्री, राज्य सरकार। हमारे राज्य से मतलब होता है हमारा देश मान सकते हैं यहाँ पर। राज्य द्वारा निर्देशित होने लगी है मतलब हमारे देश, ये राज्य से मतलब आप वो कह सकते हैं राजा का राज्य होता था ना, किसी देश पर राजा का राज्य है तो राज्य द्वारा निर्देशित होती है ये। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं शिक्षा धर्म के चंगुल से निकलकर सेंटर के हाथ में चली गई है, सरकार के हाथ में चली गई है। नेक्स्ट है, राज्य द्वारा व्यावसायिक शिक्षा जैसे तकनीकी चिकित्सा आदि की शिक्षा प्रदान की जाने लगी है। नेक्स्ट है, जो हमारे हैंडीकैप बच्चे होते हैं उनके लिए भी अलग से शिक्षा की व्यवस्था होने लगी है, पर्यटन विधि वगैरह कई विधियों की खोज की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षकों के भी प्रशिक्षण दिया जाने लगा, अच्छे शिक्षकों की मांग हो रही है, टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी चल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा के महत्व को सर्वोपरि स्थान दिया गया, मतलब शिक्षा के महत्व को अब हम समझने लगे हैं, शिक्षा बहुत महत्व है, शिक्षा का बहुत महत्व है। क्यों समझने लगे हैं? क्योंकि शैक्षिक समाजशास्त्र शिक्षा पर अपना प्रभाव डालता है और हमें बताता है शिक्षा क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा को जीविकोपार्जन हेतु तैयार किया गया। आजकल हम शिक्षा ऐसी देते हैं जिससे बच्चे शिक्षा प्राप्त करके नौकरी कर सके। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा को संस्कृति से जोड़ा जा सकता है। वही बात हो जाती है तो शिक्षा और समाज में संबंध होता है और इस बात को भी हमारा शैक्षिक समाजशास्त्र देखता है। तो ये पॉइंट है शिक्षा पर प्रभाव, और यही पॉइंट आप आसानी से लिख सकते हैं shiksha samajshashtra के क्या लाभ है। तो ये आप लाभ में भी लिख सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन भी आ जाता है, शैक्षिक समाजशास्त्र के क्या उद्देश्य हैं या फिर क्या लाभ है, ये पॉइंट भी आ जाता है, इसके बारे में भी आप लिख सकते हैं। वही पहले वाली बातें यहाँ पर वही लिखी हुई है। शैक्षिक समाजशास्त्र क्या करता है, समाजशास्त्र को मतलब समाज को विद्यालय से जोड़ता है। शैक्षिक शिक्षा समाजशास्त्र समाज, तो समाज को हमने विद्यालय से जोड़ दिया है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, शैक्षिक समाजशास्त्र समाज की आवश्यकताओं एवं समस्याओं का अध्ययन करता है, तत्पश्चात शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण करता है। जो शैक्षिक समाजशास्त्र है उसमें हम शिक्षा का तर्क वितर्क विश्लेषण करते हैं, शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण कर शिक्षा की व्यवस्था करते हैं शैक्षिक समाजशास्त्र के अंतर्गत ही। तो शैक्षिक समाजशास्त्र का ये भी लाभ है। शैक्षिक समाजशास्त्र क्या करता है, शैक्षिक समस्याओं को समझता है या फिर सामाजिक समस्याओं को समझता है और उनका समाधान भी करता है, पाठ्यक्रम वगैरह का निर्माण करता है, उद्देश्यों का निर्माण करता है। ये सब सिमिलर सी पॉइंट है। नेक्स्ट है, शैक्षिक समाजशास्त्र शिक्षण विधियों का निर्माण भी करता है। शैक्षिक समाजशास्त्र शिक्षण सहायक सामग्री के चयन में भी भूमिका निभाता है। शैक्षिक समाजशास्त्र की सहायता से शिक्षा की अवधारणाओं को समझने में सहायता मिलती है, सबको पता चलता है कि शिक्षा क्या है। शैक्षिक समाजशास्त्र की सहायता से विद्यार्थियों की समस्याओं को समझने में सहायता मिलती है कि विद्यार्थियों की क्या समस्याएं हैं हम समझ सकते हैं इसकी सहायता से। इसकी सहायता से शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन करके समाधान किया जा सकता है। यह शिक्षा और विद्यालयों के स्वरूप को निर्धारित करता है। शैक्षिक समाजशास्त्र की हमारी शिक्षा कैसी होगी, हमारे विद्यालय कैसे होंगे, उनका स्वरूप कैसा होगा, कैसे निर्धारित करता है ये। शैक्षिक समाजशास्त्र क्या करता है, शिक्षा समाज समाज को देखता है कैसा समाज है, क्या उसके नियम कानून है, क्या मान्यताएं हैं, क्या रीति रिवाज है, कैसी संस्कृति है, तो उसी के अनुरूप उस समाज की शिक्षा की व्यवस्था करता है या उसे समझने की कोशिश करता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, इसके द्वारा समाज में आवश्यक सुधार किए जा सकते हैं शैक्षिक समाजशास्त्र के द्वारा। नेक्स्ट है, इसके द्वारा एक भावी समाज की नींव रखी जा सकती है। तो ये आसान आसान से पॉइंट है, शैक्षिक समाजशास्त्र के क्या लाभ हो सकते हैं आप ये लिख सकते हैं, या फिर ये जो पॉइंट लिखे हुए हैं इनमें से भी जो आपको अच्छा लगता है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, क्योंकि ये यहाँ पर भी इसके गुण ही है जो यहाँ पर लिखे हुए हैं। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र, यह भी शॉर्ट में आ जाता है। सहारनपुर यूनिवर्सिटी में आया था ये पिछले साल 2022 में आया था सहारनपुर यूनिवर्सिटी में ये क्वेश्चन, शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र। क्षेत्र मतलब शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र, क्षेत्र से मतलब होता है यहाँ पर एरिया, कि शैक्षिक समाजशास्त्र का कितना एरिया है, उसमें कौन-कौन से पॉइंट या टॉपिक कवर किए जाते हैं और किन-किन टॉपिक्स पर अध्ययन किया जाता है शैक्षिक समाजशास्त्र।
किसी भी चीज़ का क्षेत्र क्या होता है? क्षेत्र का मतलब होता है वे टॉपिक में, प्रकरण में बिंदु या वे विषय जिनका अध्ययन किया जाता है उस विषय में। तो शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र से क्या मतलब होता है? वे टॉपिक या वे विषय जिनका अध्ययन शैक्षिक समाजशास्त्र में किया जाता है। अब ये पॉइंट तो आप जानते ही हैं, शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र कौन कौन से होते हैं। समाज में शिक्षा का अध्ययन करना, उसकी व्यवस्था करना, पाठ्यक्रम वगैरह की व्यवस्था करना, शिक्षण विधियों की व्यवस्था करना, उनकी खोजबीन करना, जांच करना, शिक्षा की समस्याओं का अध्ययन करना। तो ये तो आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही आसान तरीके से आपको सब कुछ बता दिया है शैक्षिक समाजशास्त्र में क्या आता है। शैक्षिक समाजशास्त्र का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है। इसके अंतर्गत बहुत से विषयों का अध्ययन किया जाता है, जिसमें से कुछ निम्नलिखित हमने वर्णन किया गया है। पहला पॉइंट है, शिक्षा पर समाज के पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जाता है इसमें कि शिक्षा पर किसी समाज का क्या प्रभाव पड़ता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आसान पॉइंट है। आप वो देखना शिक्षा पर हमारे दर्शन का क्या प्रभाव पड़ता है, उसी प्रकार से आप चीज़ें देख सकते हैं, आप वहीं से ये चीज़ें निकाल लेंगे। नेक्स्ट है, समाज का शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इन दोनों, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। शिक्षा पर समाज का क्या प्रभाव, समाज पर शिक्षा का क्या प्रभाव। बाकी मैंने वीडियो भी बनाई हुई है शिक्षा और समाज इन दोनों का एक दूसरे पर क्या प्रभाव पड़ता है, आप वो भी देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षा तथा बालकों के परस्पर संबंधों का अध्ययन करना। शिक्षक है, शिक्षक और बालकों के मध्य क्या संबंध है उसका अध्ययन करना। व्यक्ति और विद्यालय पर समाज के क्या प्रभाव पड़ता है उन पर, उसका अध्ययन करना। समाज में शिक्षक के स्थान और महत्व का अध्ययन करना। समाज की आवश्यकता और समस्या और मांगों का अध्ययन करना। विद्यालय और स्थानीय सामाजिक संस्थाओं के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करना। सांस्कृतिक वातावरण के संबंध में व्यक्ति और समाज का अध्ययन करना। विभिन्न सामाजिक संस्थाओं के परस्पर संबंधों का अध्ययन करना। सामाजिक और व्यक्तित्व के विकास हेतु शैक्षिक साधनों की खोजबीन करना। तो ये हमारे पॉइंट है जो शैक्षिक समाजशास्त्र के क्षेत्र हैं। बाकी आप अपनी मर्जी से वो भी लिख सकते हैं जो मैंने पहले पढ़ाया हुआ है कि शैक्षिक समाजशास्त्र में हम क्या-क्या चीज़ें कवर करते हैं। शिक्षा की समस्याएं वगैरह, पाठ्यक्रम वगैरह, शिक्षण विधियाँ वगैरह, छात्रों की समस्याएं, शिक्षक की समस्याएं, शिक्षक किस प्रकार का होना चाहिए, शिक्षा समाज में किस प्रकार की होनी चाहिए। तो ये चीज़ें भी हम शैक्षिक समाजशास्त्र में अध्ययन करते हैं। तो ये आज का हमारा टॉपिक था shaikshik samajshashtra. आसान ही था, लॉन्ग में आता है। शैक्षिक समाजशास्त्र होता क्या है? यही होता है किसी समाज की जो शिक्षा की व्यवस्था होती है वो शैक्षिक समाजशास्त्र से जुड़ी हुई होती है। शैक्षिक समाजशास्त्र में हम किसी समाज की शिक्षा की व्यवस्था की व्यवस्था करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसकी समस्याओं का समाधान वगैरह करते हैं। I hope इस टॉपिक को अब आप बेहतर समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.